Assalam लिकुम grade two, let's start our lecture 17 Today we are going to start our unit 2 and the name of the unit 2 is arithmetic operations Unit 2 का name क्या है, the name of the unit 2 is arithmetic operation arithmetic operation क्या होते है arithmetic operation में हम जो है वो क्या पढ़ेंगे, क्या देखेंगे, ठीक है arithmetic operation में हम चार operations के बारे में पढ़ते हैं और वो चार operations कौन-कौन से है addition, subtraction, multiplication and division ठीक है arithmetic operation में हम चार operations के बारे में पढ़ते हैं और वो चार operations कौन-कौन से है वो चार operations है addition, subtraction, multiplication and division addition को जो है वो हम plus भी केते हैं subtraction को हम minus भी केते हैं ठीक है चार operations के बारे हम पहरेंगे कौन उसके पढ़ाएंगे इडिशन, subtraction, multiplication, division तो हम सबसे पहले जिस operation के बारे में पढ़ाएंगे वो है additions हमारा जो सबसे पहला operation है वो क्या है वो है addition and this is the sign of addition हम सबसे पहले addition के बारे में पढ़ेंगे और ये है addition का sign plus का sign here is exercise number one यहाँ पर लिखा हुआ है add the following numbers addition में हम numbers को क्या करते हैं? हम numbers को plus करते हैं हम numbers को plus करते हैं तो हम इस sum में सबसे पहले number को plus करेंगे सबसे पहले हमारे पास क्या लिखा हुआ है यहाँ पर हमारे पास नमबर को vertically set किया हुआ है और उनकी place value लिख हुई है unit 10s and 100 और addition जो है वो हमेशा कहां से start करते हैं हमेशा addition करना unit place से start करते है unit place मतलब your right hand side हम addition करना या पिस subtraction करना सबसे पहले कहां से start करते है unit side से आपके सीधे हाथ की तरफ से so unit side पे हमारे पास क्या number लिखा हुआ है सबसे पहले है 4 plus 1 4 plus 1 या पर देखे हमारे पस किस चीज का sign दला हुआ है plus का sign दला हुआ है plus का तो हमने इसे plus करना है 4 plus 1 क्या होता है 5 okay then second is 4 plus 2 unit वाला तो हमने कर लिया unit का हमारे पास answer भी आगे अब जो है वह हम जाएंगे tens की तरफ मूफ करेंगे अपने left hand side पर ठीक है right hand side से आपने start करना है और फिर जो है आपने left hand side पर move करना है ठीक है then 4 plus 2 4 plus 2 what will be the answer the answer is 6 okay फिर उसके बाद हम left side पर move करेंगे 4 plus 3 4 plus 3 4, 5, 6 and 7 ओके तो हमारे पास answer क्या आया हमारे पास answer आया 765 क्या answer आया 765 क्या जब हमने 444 को प्लस किया 321 के साथ तो हमारे पास क्या answer आया हमारे पास answer आया है 765 यहां पर देखे exercise number one और यहां पर क्या लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है add the following add the following करके जब हमने इसको add किया यह वाला जो है वह मैंने आपको करके दिखा दिया है जब हमने इसे add किया था हमारे यहां पास answer आगया है 765 ठीक है इसी तरह से अब हम करेंगे बी वाला बी वाला भी इसी तरह से प्लेस वैली लिखी हुई है 110 एंड यूनिट ठीक है यूनिट एंड है और जो है नंबर यहां पर वर्टिकली सेट हैं और साइन किस चिसका लगा हुआ है यहां पर हमारे पास साइन यूस हो रहा है वह है प्लस का कौन साइन यूस हो रहा है है यहां पर हमारे पास जो रहा है फलस का तो हम साइन उतलब हैं आपने अंड साइड in ऊस्षा के सुट भी एल्ट की एलिए एटट ऑन या ने 9 okay then 3 plus 6 3 plus 6 what will be the answer 3 plus 6 the answer is again 9 and the last one is 6 plus 1 answer is 7 okay or try किजेगा कि जो भी आप answer लिख रहे हैं और युनिट प्लेस वाले का answer लिख रहे हैं तो वह बिल्कुल युनिट प्लेस के नीचे होना चाहिए 10s का लिख रहे हैं तो वो बिल्कुल 10s के नीचे, अगर 100 का लिख रहे हैं तो वो बिल्कुल 100 वाली value के नीचे होना चाहिए, ठीक है, बागे के जो remaining sum है, वो आपका classwork है, page number 24 में जो remaining sums है, वो आपका classwork है, and page number 25 पर जो हमारे पास 6 sums है, वो आपका homework है, So, do your classwork and homework, neat and clean, best of luck, Allah आफिस!